नमस्ते। सबको खुशी की बात थी कि पिछले कुछ दिनों में कोविड के वजह से आने वाली केसेस कम हो गई, सेकेंड वेव का इम्पैक्ट कम हो गया। सब लोगों ने राहत की सांस ली क्योंकि निर्बंध कम हो गए, सब लोगों का रूटीन नॉर्मल होने लगा था और तभी ये delta plus variant का या third wave का खतरा मंडराने लगा। सभी को चिंता है कि डेल्टा प्लस वेरिएंट से क्या third wave आएगी, क्या वो ज़्यादा खतरनाक होगी, इसका सब लोगों पे क्या इम्पैक्ट होगा और हम लोग सब लोग इससे कैसे बच सकते हैं। आज हम सबसे पहले देखते हैं ये mutation होता क्या है और यह क्यों होता है। एक गांव में एक लड़का था, नाम था उसका मुन्ना। बड़ा होशियार था लेकिन बड़ा शैतान भी था। अच्छे मार्क्स आते थे उसके हर साल। जब 10वीं में उसको काफी अच्छे मार्क्स आए तो माँ बाप ने सोचा कि उसको शहर भेजते हैं सीखने के लिए, आगे की पढ़ाई करने के लिए। जब वो शहर आया तो अकेला था, वहाँ पे सब कुछ नया था, जो ऐसी दुनिया जो उसने कभी देखी नहीं थी। बोलने में मुश्किल हो रही थी, रहने में मुश्किल हो रही थी, पर धीरे धीरे उसने हर चीज सीखने की कोशिश की। रहन सहन बदला, बोलने का ढंग बदला। वहाँ कॉलेज में जाके उसने अंग्रेजी सीखी, नए दोस्त बनाए और दोस्तों के साथ वो नई शैतानियां भी सीख गया। उसने वो हर चीज सीखने की कोशिश की या खुद में वो हर बदलाव लाने की कोशिश की जिससे वो शहर में टिक सके और आगे बढ़ सके। और यही बदलाव इस दुनिया का नियम है। इस दुनिया में जिंदा रहने के लिए हर जीव यही बदलाव खुद में लाता है और यही चीज वायरस को भी लागू होती है। कोविड-19 का वायरस सबसे पहले चाइना में पाया गया, जिसे हम लोग वुहान वायरस कहते हैं। ये वुहान वायरस जैसे जैसे बाकी देशों में फैलता गया, उसके बनावट में, उसके स्ट्रक्चर में कुछ बदलाव आते गए। कुछ बदलाव से वायरस में बहुत फर्क नहीं पड़ा, लेकिन कुछ बदलाव इस वायरस को और खतरनाक बनाते गया। और इसी खतरनाक बदलाव की वजह से, mutation की वजह से कई सारे वेरिएंट सामने आए, जैसे कि अल्फा, बीटा, झेटा, डेल्टा और अभी जो नया सामने आया है वो है डेल्टा प्लस वेरिएंट। भारत में पिछले कुछ महीनों में जो बहुत सारे केसेस बढ़ी थी या सेकेंड वेव आई थी, वो मेनली डेल्टा वेरिएंट की वजह से थी। और उसी डेल्टा वेरिएंट वायरस में और कुछ नए बदलाव आए हैं और उसी से जो नया वेरिएंट बना है वो है डेल्टा प्लस वेरिएंट। क्योंकि सेकेंड वेव बहुत खतरनाक साबित हुई, कई सारे लोग अफेक्टेड हुए, हॉस्पिटल्स भरे पड़े थे, कई लोगों की जानें भी गई। इसलिए हेल्थ एक्सपर्ट सोचते हैं कि अगर मानो डेल्टा प्लस वेरिएंट की वजह से नई केसेस बढ़ी या third wave आ गई तो वो सेकेंड वेव से भी ज्यादा खतरनाक हो सकती है। इसीलिए डेल्टा प्लस वेरिएंट को वेरिएंट ऑफ कंसर्न कहा गया है। अभी इस वक्त डेल्टा वेरिएंट के बारे में जितना भी पास्ट एक्सपीरियंस है, जितना भी नॉलेज है, उसी के बेसिस पे हेल्थ एक्सपर्ट्स ने डेल्टा प्लस वेरिएंट के बारे में कुछ अनुमान लगाए हैं या कुछ पॉसिबिलिटीज सोची गई है। जैसे कि हो सकता है कि ये वायरस ज़्यादा फास्ट और ज़्यादा आसानी से फैले, हो सकता है कि इसके वजह से होने वाली बीमारी ज़्यादा खतरनाक हो, हो सकता है कि इसकी वजह से होने वाली बीमारी पे जो अवेलेबल मेडिसिन है वो अच्छे से काम ना करे, हो सकता है कि जो अभी Vaccine है वो इस बीमारी से प्रोटेक्शन ना दे, हो सकता है कि जिनको पहले इन्फेक्शन हो चुका है वो फिर से इन्फेक्टेड हो जाए।
बट ये सारे पॉसिबिलिटीज़ और ये सारे अनुमान ये थ्योरेटिकल है। सारे पॉसिबिलिटीज़ के बारे में इस वक्त 100% क्लैरिटी नहीं है। यहाँ पे एक तरफ वायरस के खतरनाक होने के बारे में कई सारी पॉसिबिलिटीज सोची गई है, वैसे ही वायरस के अगेंस्ट इम्यूनिटीज के बारे में भी कई सारे पॉसिबिलिटीज सोचे गए हैं। एक पॉसिबिलिटी यह है कि सेकेंड वेव जो मेनली डेल्टा वेरिएंट की वजह से हुआ था, उस वक्त काफ़ी लोगों को कोविड इन्फेक्शन हुआ, माइल्ड मॉडरेट सीवियर इन्फेक्शन हुआ और उसकी वजह से नेचुरली उन लोगों में डेल्टा वायरस के अगेंस्ट इम्यूनिटी डेवलप हुई और वही जो बनी हुई इम्यूनिटी है वो delta plus variant के अगेंस्ट भी प्रोटेक्शन एक व्यक्ति को दे सकती है। दूसरी पॉसिबिलिटीज है कि जो Vaccine अभी अवेलेबल है वो डेल्टा वायरस के अगेंस्ट इफेक्टिव है, तो शायद वो delta plus variant के अगेंस्ट भी एक व्यक्ति को प्रोटेक्शन दे सकते हैं। लेकिन ये दोनों पॉसिबिलिटीज भी इस वक्त सिर्फ पॉसिबिलिटीज ही है, इसके बारे में भी कोई क्लैरिटी नहीं है। फैक्ट सिर्फ इतना है कि इस वक्त भोपाल, मैसूर, चेन्नई, महाराष्ट्र में रत्नागिरी, जहां पे भी delta plus variant के प्रूवन केसेस पाए गए हैं वो ज़्यादा खतरनाक साबित नहीं हुए हैं। डेल्टा वेरिएंट से होने वाले बीमारी और delta plus variant से होने वाली बीमारी में बहुत फर्क नहीं देखा गया है। फर्क ना ही फैलाव में देखा गया है, ना ही बीमारी की सीरियसनेस में देखा गया है। लेकिन ये डेटा बहुत छोटा है। इस डेटा के बेसिस पे डेल्टा वेरिएंट के बारे में या डेल्टा वेरिएंट से होने वाली बीमारी के बारे में इस वक्त 100% बोलना बहुत मुश्किल है। हाँ, लेकिन अगले कुछ हफ्तों में इसके बारे में बहुत ज़्यादा क्लैरिटी आएगी। तब तक self protection is the best protection. Mask पहनना, हैंड हाइजीन मेंटेन करना, सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करना, ये सारे मेजर्स जो इन्फेक्शन से बचाने के लिए इफेक्टिव साबित हुए हैं उन्हें हमें नहीं भूलना चाहिए। वैक्सीन्स, उससे एक व्यक्ति को मिलने वाला प्रोटेक्शन और उससे बनने वाली हर्ड इम्यूनिटी, ये हर्ड इम्यूनिटी ही delta variant, delta plus variant और आगे आने वाले कई वेरिएंट से हमें बचा सकती है। हर्ड इम्यूनिटी के बारे में हम अगले कुछ हफ्तों में एक बार बात जरूर करेंगे और इस हर्ड इम्यूनिटी को अचीव करने के लिए ही Vaccine का बूस्टर डोज, कॉकटेल Vaccine, ऐसे कई सारे सब्जेक्ट्स पे रिसर्च चल रहा है। ये तो तय है कि इस वक्त शायद Vaccine ही हम सबका ब्रह्मास्त्र है और इसलिए अगर आपने Vaccine नहीं लिया है तो जल्द से जल्द Vaccine लीजिए, खुद को प्रोटेक्ट कीजिए और इनडायरेक्टली सोसाइटी को प्रोटेक्शन दीजिए। Thank you.